नमस्कार ये मेरा घर है मेरा कमरा है पडोस में कुछ काम चल रहा है तो हलकी भुलकी कुछ न कुछ आवाजे आती रहेंगी क्रिपया उन्हें एक नूर कीजिए आज का जो विशे है जिस पर हम बात करना चाहते हैं वो दो विशे हैं पहला तो ये कि प्रधान मंतरी प्रेस क पर अखवारों के संपात्सकों से, नियूसे चैनल्स के संपात्सकों से मिलते रहते हैं còn गुफतकू होती रहती है और फॉमल उपचारी Bets भी होई है होती रही है हर साल एक होती रही है यह प्रेस के सामने क्यों नहीं आ रहे हैं पीच पीच में एक चुनिंदा इंटर्वियोर को ले लेते हैं अपने चुने हुए उससे वह बात कर लेते हैं ऐसले तरह से मन की बात कर रहे हों फर्क सिर्फ इतना है कि एक इंटर्वियोर भी बैठा पूठा जवाब आया, फिर तीसरा पूठा जवाब आया, ऐसे लिस्ट पूरी है, इस पर हम बात में बात करेंगे, आज इस पर बहुत छर्चा हो रही है, सब चैनल्स में, अख़वारों में, रात के प्राइम टा luxurious पर चर्चा होगी, उधेर बुन होगी, हम भी इस पर बात हाथ चोड़ते फिरते हैं, पसीना बहाते हैं, एक ड्रेड़ मेंए परचार का, चुना परचार का, चुनाव जीतते ही, वो हमारी जिन्द्गियों से गायब क्यू हो जाते चैज्य है? ऐसा क्या है उस दुनिया में, कि उस कलब में, कि जिसका वोट तो हमारे पास है, मिंबर वो बन जाते हैं, पूरी सरकारी दुनिया उनको घहल लेती है उनके स्वागत होते हैं, उनकी प्रशस्तियां होती हैं, लोग उनको मतलब क्या कहते हैं, डेफरेंस जैसे होती है कि priority देते हैं, प्रात्मिक्ता देते हैं, जबके वो हाथ जोड़ कर जनता के सेवक बन कर आपका वोट मागने आए थे आप उन से मिलने नहीं जा सकते आप सोच नहीं सकते कि इनके सरकारी बंगलों में आप जा पाएं जो आपके खर्चे पर जिसमें वो रह रहे हैं और तो और इतने कट जाते हैं हमारे नेता कि अगर आप नोटिस करें जो प्रैलियां होती हैं नेताओं की, चाहे वो बीजेपी के नेताओं की हो, चाहे वो कॉंग्रिस की हो, चाहे वो औरों की हो, उसमें जो स्टेज है, स्टेज और जनता के बीच का फासला बढ़ता ही जा रहा है, बहुत बढ़ता जा रहा है, इसकी कुछ वज़े हो सकती, एक त हुई हो तो जो हमारे नेता हैं उनकी जिंदगी की सुरक्षा जो है वो हमारी जिंसिस का जिमा होता है तो ये एक एहतियात है कि लोगों में और जो बोलने वाला है उसमें फासला होना चाहिए दूसरा बड़ा कारण है कि कहीं जूता ना पड़ जाए पिछले कुछ सालों से जब से जौज बुश पर जूता फैका गया हमारे नेताओं पर भी जूता फैकने का रिवाद चल पड़ा है तो अपने आप में बहुत बेजज़ती मानी जाती है कि जूता फैक दिया तो इसलिए फासला ही इतना रखो कि कोई जूता ना फैक सके पीच दामरं पर जूता फैका गया योगा टीचर राम देव पर जूता फैका गया और नेताओं पर भी फैके गए तो इसके लिए और ज्यादा फासला रखा जाता है अब तो बात सिर्फ जूते तक नहीं रही प्रदर्शन करना जो किसी भी लोक शाही में लोगों का अधिकार है कि कालेज हंडे लेकर प्रदर्शन करें अब उस पर भी मना ही हो गई है मैं आपको एक चिठी सुनाता हूं ये पत्रांक चारजार चेटर पुलिस सदीक्षक का कारयाले पलामू प्रेशक पुलिस सदीक्षक पलामू सेवा में उपायुक पलामू लातेहार गड़वा और चत्रा डॉल्ट प्रेशक प्रदानमंत्री भारत सरकार के पलामू में प्रस्तावित परिभ्रमण के कारिक्रम के अफसर पर आपके जिला से आने वाले विभिन विभागों के कर्मियों और लोगों को काला रंग का वस्त्र एवं काला रंग का सामान लेकर नहीं आने एवं अपने साथ पहचान पत्र लाने के संबंद पे हैं आप दो अध्यान से सुनिए कि काला क्या क्या मना है कि सभा में कोई काला भी ना पहन कर आए या काला लेकर आए अब ये भी मना हो गया है प्रदान मंत्री भार्ष सरकार का पलामू जिलाग में परी भ्रमन कारिक्रम प्रस्तावित है दौरे का कारिक्रम है जहां वो रैलिया करेंगे अनुरोध है कि आपके जिले के विबिन विभागों के कर्मियों के मादम से माननिय प्रधान मंत्री के कारिक्रम में भाग लेने हेतू जित पूर्व से ही निर्देशित कर दिया जाए कि माननीय पूर्धान मंत्री भारस सरकार के कारकर्म सवस्तल पर कोई भी करमी या लोग काला रंग का हो। टाई, जूता, मोजा आदी पहन कर या काले रंग का बैग, पर्स, कपड़ा आदी लेकर सबस्तल पर ना आएं, तदा सभी कर्मी और लोग अपने साथ कोई पहचान पत्र अवश्य लाएं. जिन गलियों में घूमते थे, इनके घरों में जाते थे, वोट मांगने के लिए, हाथ जोडने के लिए, अब वो अगर सुनने आ रहे हैं इनको, तो शर्ते ये हैं, कि मोजे भी काले रंग के नहीं पहनने, जूते भी काले रंग के नहीं पहनने, पैंट भी काले रंग के नह ही होगा मतलब ये शर्ट है अपने ही प्रधान सेवक को सुनने की इतना घबराते क्यों है नेता चुने जाने के बाद जनता से और प्रधान सेवक इतना घबरा के रहे हैं सुरक्षा जनसुगी में बात समझ सकता हूँ कि उनका फर्ज है उनका काम है कि नेता की रक्षा करना लेकिन काले जंडे दिखा कर प्रदर्शन करना अगर कोई करना चाहे ये तो लोकतांत्री का दिकार है अब काला जंडा ना सही कुछ भी काला नहीं जरा सोचिए ये कितना फासला बढ़ गया है कितना फासला बढ़ जाता है हमारे चुने हुए सेवकों और हमारे बीच कितना फासला बढ़ जाता है बिलकुल ऐसे ही है जैसे मैं अपने ड्राइवर को एप्लिकेशन लिखूं कि रोज सुबह दस वज़े आप क्रिपया ड्यूटी पर आजाए मैं गाड़ी का दरवाजा खुद खोल के बैठ जाओंगा और क्रिपया मेरी गाड़ी चलाएं इसकी एवज में मैं आपको तनखुआ भी दूँगा आपको गाड़ी चलानी नहीं भी आती हो तो आप काम पर सीख लेना इतनी ज़्यादा दूरी हो जाती है जरा सोचिए अगली दफ़र जब आप वोट देंगे और ये लोग आएंगे आपके पास हाथ जोड़कर वोट मांगने मान कर चलिए कि एक देफ़र चुनाफ जीत जाने के बाद आप पांच साल तक इनके दर्शन नहीं कर पाएंगे ये हमारी लोक शाही की एक मजबूरी है क्यों? क्योंकि हम खुद को नागरिक नहीं मानते प्रजा या गुलाम मानते और अब बात करेंगे प्रधान मंत्री के तथा कथित तथा कथित माने इस सो कॉल्ड इंटर्वियू की मैं सो कॉल्ड इंटर्वियू क्यों कह रहा हूं? क्योंकि अगर press conference होती है और प्रधान सेवक तो उसे कतर आते ही हैं वो दिख गया है साफ दिख गया है पाच महीने रह गये हैं चार साल और साथ महीने बीद गये हैं एक भी press conference नहीं किया उनों ने है प्रेस conference का मतलब यह होता है कि जो संपादक लोग होते हैं जो पत्रकार होते हैं चाहिए वो टेलिविजन के हो चाहिए वो अख़वारों के हो वो बराबरी के स्तर पर सवाल पूछते हैं ऐसी हमारी परंपरा रही है लेकिन अब जो स्तर है हमारी पत्रकारिता का, हमारी मीडिया का, हमारे सरकारी और दर्बारी मीडिया का वो खुश होते हैं सेलफी खिचवा के, बीजे पी के धक्ष के साथ और प्रधान सेवक के साथ पतलब बिलकुल भी नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए बलकि फासला बना कर रखना चाहिए नेताओं से फासला बना कर रखना चाहिए हर पत्रकार को और हर मीडिया वाले को भी हमें लोग बहुत ट्रोलिंग करते हैं गाली देते हैं क्योंकि हम सरकार के आलोशना करते हैं वो जादा सोच नहीं पाते हैं वो समझते हैं कि हम किसी पार्टी विशेश के होंगे कॉंग्रेस के होंगे या किसी और पार्टी के होंगे कभी कोई कम्मिनिस्ट कहता है कभी कोई कॉंग्रेसी कहता है कभी कुछ कहता है उससे हमें फर्क ने पड़ता ये पत्रकार का मीडिया वाले का फर्ज होता है कि वो नेताओं से दूरी बना कर रखे जब जरूरत पड़े तभी उनसे बात करे पहराल तब भी प्रधान सेवक जो हैं वो कतरा आते हैं प्रेस कांफरेंस से कल के तथा कथित सो कॉल्ड इंटर्वियू में कुल मिलाकर 18 सवाल पूछे गए और 55 मिनिट का इंटर्वियू था और इंटर्वियू नहीं था ये मन की बात थी एक तरफा बात थी क्योंकि क्रॉस कुश्चनिंग जो होती है वो ने हुई क्रॉस कुश्चनिंग प्रती प्रशन क्रॉस एक्जैमिन क्यों होता है क्योंकि आप है प्रधान सेवक आप एक पब्लिक पोजिशन पर है आपको चुना गया है सरकारी खजाना आपके हाथ में दिया गया है आप से रिपोर्ट कार्ड लेना जनता का हक है आप जनता के उन्हें वह इंट्रू देते हैं आप सिर्फ बागी तो 18 सवाल है उनकी चर्चा करना फिजूल की बात है हमें जो दो सवाल जिन पर हम बात करना चाहेंगे पहला सवाल एक पूछा गया उनसे पहला पहला सवाल है था यह कि 2018 का जो साल था वो भारते जनता पार्टी के लिए अच्छा साल नहीं था ठीक साल नहीं था पांच चुनावों ने भारते जनता पार्टी ने हार का मूँ देखा कहां कॉंग्रिस मुक भारत की बात हुरी थी या लगतार विजे रत बढ़ र कुछ ऐसी बाते गिना दी जो उनकी सरकार की परफॉर्मस का एक तरह से रिपोर्ट कार्ड ही है प्रधार मंत्री ने जिक्र किया कि 5 लाख रुपया प्रतिव्यक्ति आयूश्मान भारत योजना के तहद दिया गया है और सौ दिन के भीतर भीतर 6-7 लाख लोगों ने इसका फाइदा उठाया है एक उपलब्दी यह है पिछले 4 साल 7 महिने की कि 6-7 लाख लोगों ने आयूश्मान भारत योजना का फाइदा उठाया है इसकी असलियत भी हम आपको आने वाले एडिशन बे वयान करेंगे दूसरा उनने कहा करता कि डुनिया जब भात करती है कि प्लाइमेट चेंज हो रहा है उनका कहना है कि क्लाइमेट चेंज में भारत को माना जाता था कि सबसे जादा पॉलूशन खराब फैलाने वाला पर्यावरन को खराब करने वाला एक देश है लेकिन 2018 में United Nations ने चैंपिन अफ अर्थ और प्रोटेक्टर अफ एन्वार्नमेंट भारत को कहा तो इसमें UN ने कहा इसमें ये आपकी उपलब्दी कहां से हो गई आपने क्या क्या किया है पॉलूशन कम करने के लिए कि शहरों में पॉलूशन कम हुआ है पर्यावरन में कुछ बैतरी हुई है छोटे मजोले बड़े शहरों में बेरहल ये रिपोर्ट कार्ड में उनका ये है कि achievement उनकी क्या है तीसरा उनका मानना है कि 18,000 गाओं में बिजली नहीं थी तो अच 18,000 गाओं बिजली पहुँच गई है ये प्रक्रिया बहुत अर्से से चल रही है ये पिछले चार साल और साथ महीने की नहीं है बहराज ये चुनावी वायदा भी नहीं था उसके इलावा उनका कहना है कि खेल कूट की दुनिया में हमारे बच्चों ने बहुत बेहतरीन काम किया है बहुत सारे मेडल जीते हैं छोटे मजोले शहरों से हमारे जो बच्चे निकले हैं कमजोर बैक्ग्राउंड से कमजोर प्रिश्ट भूमी से वो देश का नाम उचा कर रहे हैं वो उचा कर रहे हैं आपकी सरकार का इसमें क्या योगदान है स्पोर्ट्स फेडरेशन में जितनी धांदली है हम सब जानते हैं बच्चे अपनी महनत से आगे पड़े हैं उन्होंने देश का नाम उचा किया है यह तो बिल्कुल ऐसे हो कि कहना जैसे ही कि हमारे इंजीनियर और हमारे कंप्यूटर इंजीनियर विरेशों में देश का नाम उचा कर रहे हैं इसलिए जिम्मा हमें मिलना चाहिए श्रे हमें मिलना चाहिए नहीं वह अपनी महनत से और उन संस्थानों की वज़ा से वहां पर गए हैं जहां गए हैं IIT जैसे संस्थानों के वज़े से, AIMS जैसे संस्थानों के वज़े से फिर इनका कहना है कि 104 सैटलाइट हमने अंतरिक्ष में छोड़े वो भी आपने नहीं छोड़े, आपकी सरकार नहीं इसरों ने छोड़े जिसकी शुरुआत बहुत साल पहले हो चुगी थी ले लेकर बताने को कुछ नहीं है कि पिछल चार साल और साथ महीने में क्या उपलब दिया रही है, यही उन्होंने गिनाई है और जो वायदे किये थे अनाप शनाप, उसके बारे में इंटर्वियोर ने एक भी सवाल ने पूछा कोई स्मार्ट सिटी के बारे में, कोई मेक इन इंडिया के बारे में, कोई स्किल इंडिया के बारे में कोई किसी भी जो वायदे किये थे अनाप शनाप, उनके बारे में एक भी सवाल ने पूछा तो एक सवाल हमें यह दिल्चस्प लगा दूसरा जो हमें लगा तिल्चा अस्पिस पर हम चर्चा करने चाहते हैं कि इन्होंने कहा कि इस देवे का चुनाव होगा वो जनता और गठवंदन के बीच होगा ये भूल गए कि इनकी अपनी पार्टी भारती जनता पार्टी गठवंदन की ही पैदाईश है सन 75 में इंद्रा गांधी ने इमर्जन्सी लगाए थी जून के महीने में सन 77 में 18 जन्वरी को इमर्जन्सी अप्रत्याशित रूप से अचानक अनेक्सपेक्टेड विड्राव कर ली थी और कुछ हफते बचे थे और सारी पार्टीया इकठी हो गई थी जो पार्टीया कठी होई थी उस वक्त उसमें सोचलिस्त थे जॉच फरनाइडेस राजनारायन मधुलिमाये फिर वामपंती दल भी थे कॉंग्रिस ओ एक पार्टी थी जिसका नित्रित मुराजी दिसाई कर रहे थे भारतीय लोकतल चरण चौदरी चरण सिंग उसके नेता थे वो भी कठे आए और उसके अलावा जनसंग जो थी भारती जनसंग उसमें एलके इडवानी अलबिहारी वाजपई वगरा थे जो बाद में बीजे पी बन गई जनता पार्टी से निकल कर डियोल मेंबर्शिप के मुद्धे पर ठीक है कहने का मतलब यह कि भारती जनता पार्टी खुद गटबंदन की एक पैदाईश है उसके बाद वीपी सिंग की सरकार बनी तो भारती जनता पार्टी ने और वाम पंतियों ने उनको समर्थन दिया उसके बाद देवे गौडा की सरकार बनी उसके बाद आयके गुजराल की सरकार बनी ये भी सब गडबंदन की सरकार थी बारा बारा तेरह तरह पार्टी की सरकार थी उससे पहले सन 96 ही में जब देवेगोडा की सरकार बनी थी 13 दिन के लिए अतल पहरी वाजपी की सरकार बनी थी और कोई भी यहां तक की महराष्टरा गुमानतक पार्टी जिसके एक MP थे रमाकांत खलब वो भी समर्थन देने नहीं आये थे सन 98 से भारती जन्ता पार्टी ने अपना पूनर अविश्कार किया और एक जिसे कहते हैं कि proportional representation by default आनुपातिक प्रत्निधित बतलब सूचा नहीं था कि जिस पार्टी की जितनी CTI उसको उतना हिस्सा दे दो और मिल जूलकर सरकार चलाओ उसे नाम दिया गया गटबंदन का धर्म तो गटबंदन से ही भारती जन्ता पार्टी निकली है पहली दफ़े ऐसा हुआ है कि पिछले चुनावों में अपनी ही ताकत पर इन्हें 282 सीटे मिली है इस दफ़े इनका कहना है कि जन्ता वर्सुस गटबंदन होगा तामने 145 आएंथी कुछ ऐसे आएंथी और चाहे अब हो या चाहे इंद्रा गांदी के वक्त पर हो किसी को यकीन नी था कि इंद्रा गांदी हारेंगी बड़ी बुरी तरह से हारी हो और उनके अपनी सीट भी हार गई थी और संजे गांदी भी हार गई थे बिलकुल इसी तरह इस वक्त हमें लग रहा है पिछले चार साल साथ महीने का जो है उसमें खुद को जनता का लाडला कहलवाना और ये महसूस करना की जनता वर्सिस गड़बंदन है हमें एक तो ये सवाल थोड़ा सा अजीब गरीब लगा क्योंकि लोक शाही में ही लोक तंत्र में ही विकल्प निकलते हैं अल्टर्निटिव निकलते हैं दूसरे रास्ते निकलते हैं किसी ताना शाही में नहीं निकलते हैं तीना बोलते थे देर इस नो अल्टर्निटिव अब मीना का महौल सल रहा है मोदी is no alternative देखते हैं प्रधान मंत्री कौन बनता है अगला प्रधान सिवक कौन बनता है और वो किस तरह से इस देश की अर्थ विवस्ता को कम से कम पटरी पर लाता है और जो बेरोजगारी की समझा है उसको किस तरह से दूर करने की दिश्या में कदम उठाता है नमस्कार